Hello friends, welcome to our channel multiple physics. So आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ प्रॉब्लम्स के ऊपर जो कि पूछी जाती हैं मिसिंग लेटर्स के ऊपर। हमने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया है to find out the missing figures, to find out the missing numbers. Missing numbers पे हमने डिस्कस किया था कि किस तरीके से हमने अगर फिगर में मिसिंग है तो उसमें कैसे फाइंड आउट करेंगे, और अगर सीक्वेंस में नंबर्स मिस हैं तो उनको कैसे फाइंड आउट करेंगे। अब इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट द मिसिंग लेटर्स के ऊपर। ये क्वेश्चन है आपके पास में दिया हुआ है CSIR-NET JRF 2 जून 2012 में पूछा गया। पूरे दो मार्क्स का क्वेश्चन है दोस्तों ये। अब इसमें दे दिया गया है आपको ये टेबल है और इसमें एक मिसिंग लेटर है ये। अब इसमें आप देखिए तो अब ये जो कॉर्नर्स के हैं ये तो सारे फिलअप हैं, तो इसमें हमें कुछ ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, सिर्फ बीच वाले जो लेटर्स हैं, जो हॉरिजॉन्टल लेयर है और जो वर्टिकल लेयर है, इनमें हम जो है कुछ रिलेशन अपने फाइंड आउट करेंगे। तो सबसे पहले हमने देखा जो ये वाला है इसको हम क्या करते हैं, इससे मिला देते हैं कॉर्नर से। तो ई के बाद क्या आता है, एफ आता है, प्लस वन हो जाएगा। अब बीच वाले को सेंटर से मिला दीजिए आप, तो जी के बाद क्या आता है, देखिए एच आता है और आई आता है, फिर जे आ जाता है, यानी कि प्लस टू कर दिया हमने यहाँ पर, दो लेटर्स बीच में आया और यहाँ पर ये आ गया। फिर अब के को अगर इससे मिलाओगे, उस साइड वाले से इस साइड वाले को मिला दोगे, तो के के बाद क्या आता है, एल आता है, फिर एम आता है, फिर एन आता है, ओ, यानी कि इसके और ओ के बीच में तीन लेटर्स का गैप है। अब इसी सिमेट्री को यूज करके आप वर्टिकल में आ जाइए, तो पी को अगर आप क्यू से मिला दो तो पी के बाद जस्ट क्यू आता है आपके पास में, वर्टिकल के लिए है ये। अब सेंटर वाले को क्या करोगे, सेंटर वाले से मिला दोगे, तो आर के बाद एस, टी और यू, यानी कि यहाँ पर भी वही सीक्वेंस फॉलो हो रहा है जो हमारा हॉरिजॉन्टल में फॉलो हुआ। तो अब क्या हो जाएगा, वी के बाद क्या आ जाएगा आपके पास में, वी और इस वाले लेटर के बीच में तीन लेटर्स का होगा गैप, तो वी, डब्ल्यू, एक्स, वाई और जेड। तो ये आपके पास में नेक्स्ट लेटर कौन सा होगा, जेड हो जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाएगा सी। तो क्या करना है आपको, इसमें बेसिकली सिमेट्री देख या बेसिकली एक सीक्वेंस जो फॉलो कर रहे हैं ये लेटर्स वो देख लेना है आपको। इस वाले को हमने इससे कॉर्नर से मिला दिया, बीच वाले को बीच से देखा और इनमें कितने लेटर्स का गैप है वो हमने मेजर कर लिया, फिर इसको हमने देख लिया। अब इसी रूल को अप्लाई करके हमने वर्टिकल लेटर्स को चेक किया और उसी के बेसिस पर हमने जो मिसिंग लेटर था उसको फाइंड आउट कर लिया। तो ये हमारा आंसर आ गया जेड। हेलो फ्रेंड्स, अब जो है दूसरे क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। दूसरा क्वेश्चन क्या है, ये भी वही क्वेश्चन है हमारा मिसिंग लेटर्स के ऊपर पूछा गया है। इसमें भी टेबुलर दिया हुआ है, टेबुलर फॉर्म में है हमारे पास में। और ये भी फ्रेंड्स जून 2014 में क्वेश्चन पूछा गया है और पूरे टू मार्क्स का ये क्वेश्चन है।
अब इसमें देखिए कौन सा रूल लगाना है आपको। अब ये देखिए, अगर आप पहले वाले वर्टिकल बार को, इसमें हम क्या करते हैं, वर्टिकल बार चेक करेंगे क्योंकि हमें ये वाला पॉइंट निकालना है जो कि वर्टिकल लाइन में आ रहा है। हमने क्या किया, ए और एफ में लेटर्स का हम गैप देखते हैं जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन में किया था। तो इसमें देखोगे ए और एफ के बीच में कितने नंबर्स आते हैं, कितने लेटर आते हैं, बी आता है, सी आता है, डी आता है, ई आता है, यानी कि चार लेटर आते हैं जब आपके पास में एफ आता है। तो इसका बीच में प्लस फाइव अगर इसमें करोगे तो आपको ये मिल जाएगा। बेसिकली चार है, पांचवा जो होगा वो आपके पास में एफ लेटर आ जाएगा। अब एफ के बाद में के में देखें कितना गैप है, तो एफ के बाद आता है आपके पास में, तो एफ और जो आपके पास में ये के है, इनमें कितने लेटर्स का गैप है, चार लेटर्स का गैप है। फिर जो नेक्स्ट वाला है पी, इसके इसके बीच में भी चार लेटर्स का ही गैप है, यानी कि प्लस का फाइव प्लस का फाइव, चार लेटर्स का गैप तो जरूर है, लेकिन मैंने प्लस फाइव क्यों लिखा, क्योंकि ये पांचवा लेटर है, इसलिए हमने प्लस फाइव कर दिया। तो अब इन सबके बीच में कांस्टेंट इंटरवल आ गया। अब हम नेक्स्ट वाले को चेक करेंगे तो इसमें क्या आ रहा है आपके पास में, तो अब इस वाले लेटर में बी और आई के बीच में कितने लेटर आएँगे आपके पास में, सी आएगा, डी आएगा, ई आएगा, एफ जी एच, यानी कि कितने, छह लेटर। हमको करना पड़ेगा प्लस का सेवन लगाना पड़ेगा। इसी तरीके से अगर आप आई और पी के बीच चेक करोगे तभी प्लस सेवन का गैप है, पी और डब्ल्यू के बीच में चेक करोगे तभी प्लस का सेवन का गैप है। तो हम देख रहे हैं जो हमारा जो गैप है बिटवीन these vertical letters वो कांस्टेंट है, और साथ ही साथ इन लेटर्स में कितने का डिफरेंस है, प्लस टू का डिफरेंस है। तो ये इसी को अगर इस तरीके इसको हम चेक करें तो इसमें प्लस का नाइन का गैप है। आप चेक भी कर सकते, चेक करिए आप सी और एल के बीच में देखिए D E F G H I J K और एल, तो यहाँ पर प्लस के आठ लेटर्स हैं, यानी कि आठ लेटर्स हैं हमारे पास में, तो नौ नाइन्थ लेटर कौन सा है, एल लेटर है, तो हमारे पास प्लस का नाइन होगा, इसमें भी प्लस का नाइन होगा, इसमें भी प्लस का नाइन होगा, इसमें भी प्लस का नाइन का गैप हो जाएगा। अब इसमें कितने का होगा, सीधी सी बात है प्लस का इलेवन का गैप होगा, आप चेक भी कर सकते हो। तो अब इसमें अब अगर आप चेक करोगे डी और ये ओ लेटर है एक्चुअली, तो ओ के बीच में कितने होंगे, E F G H I J K L M N और ओ, इलेवेंथ लेटर होगा ये। तो इसी तरीके से ये भी इसका इलेवेंथ लेटर होगा। अब इसका इलेवेंथ लेटर जो होगा वही है आपका। तो अब आपका जेड जो है इसका जो इलेवेंथ लेटर आपको निकालना है तो आप क्या करोगे, फिर से उसी जो लेटर्स हैं उनको आप रिपीट करोगे, तो A B C D E F G H I J और के, तो ये आपका क्या होगा, इसका इलेवेंथ लेटर होगा, इसका नेक्स्ट इलेवेंथ लेटर हो जाएगा के। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपके पास में, ऑप्शन is B. तो ये आपको चेक करना है। इसमें बड़ा ही आसान तरीका है कि हमने पहले इन लेटर्स के बीच, वर्टिकल लेटर्स के बीच में इंटरवल निकाल लिया और फिर हम क्या करते जा रहे हैं, देख रहे हैं कि एक कांस्टेंट टू का गैप है, प्लस फाइव था, इसमें प्लस सेवन हो गया, प्लस नाइन हो गया और प्लस का इलेवन हो गया, और जो वर्टिकल लेटर्स में गैप है वो कांस्टेंट गैप है। ठीक है, तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा और इसका आंसर हो जाएगा के। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और, ये क्वेश्चन पूछा गया है दिसंबर 2014 में नेट जेआरएफ में। ये भी दोस्तों टू मार्क्स का क्वेश्चन है पूरे। ये जितने भी मिसिंग लेटर्स पे क्वेश्चन आते हैं आपके नेट जेआरएफ में आएँगे तो बिल्कुल दो मार्क्स आपके ये देंगे अगर आपको, अगर आपने इनको सही से तैयार कर लिया।
तो अब इसमें देखिए क्या दिया हुआ आपके पास में। इसमें भी हम क्या करेंगे, वर्टिकल सिमेट्री को हम, वर्टिकल जो आपके पास में सिमेट्री है या वर्टिकल जो इंटरवल है उसी को यूज करेंगे आपके पास में। ए दिया हुआ है, फिर सी है, ई है, जी है, ये मिसिंग लेटर है आपको। फिर इस साइड से भी आप क्या कर सकते हो, इस साइड से भी सॉल्व कर सकते हो, इस साइड से भी सॉल्व कर सकते हो, आपका जो मन है क्या वो आप इसको सॉल्व कर सकते हो। मैं आपको एक इसमें तरीका बताऊंगा और आप इस अगर इसको ट्राई करना चाहो तो दूसरे तरीके से भी ट्राई कर सकते हो। तो मैं क्या करूंगा इसमें, मैं इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दूंगा, एक ये पार्ट हो जाएगा और एक आपका ये पार्ट हो जाएगा। अब ये जो सिमेट्री होगी इसकी, वही सिमेट्री इसमें भी होगी। अब हमारे पास में ऐसा होता है, अगर ये नहीं दिया होगा तो हम इसको इजीली फाइंड आउट ही नहीं कर पाएंगे। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं, देख रहे हैं क्यू के बाद एस आ रहा है। क्यू के बाद एस आने का मतलब है क्यू होता है, क्यू के बाद एस आने का मतलब है इसमें एक लेटर का गैप है। फिर एस के बाद यू आ रहा है, एस के बाद यू आने का मतलब है टी यू, एक लेटर का गैप है। यू के बाद फिर डब्ल्यू आ रहा है आपके पास में, तो एक लेटर का गैप है। ये आपने क्या किया, इस साइड से आए और इधर चले गए तो एक एक लेटर का गैप आ गया। अब इस साइड से आके आप इधर जाओगे, अब इधर से देखोगे तो वाई है, वाई जेड होता है, जेड के बाद फिर ए आ गया, मतलब इसमें भी एक लेटर का गैप है। फिर ए बी सी हो गया, फिर सी डी ई हो गया, यानी कि फिर से एक लेटर का गैप है। यही वाला अगर हम लगाएं, मतलब इस साइड से चलें, बेसिकली हम क्या करें, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन चले। पहले हमने हाफ में एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चले गए, अब इस हाफ में एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो ए के बाद बी आ गया, फिर नेक्स्ट सी हो गया, फिर सी के बाद डी आया, फिर ई के बाद एफ आया। अब इधर से चलेंगे, आई, आई के बाद क्या आएगा, जे आएगा, के के बाद एल आएगा और फिर एम आ जाएगा, एम और एन, और ये नेक्स्ट क्या हो जाएगा, ओ हो जाएगा। तो आंसर इज डी हमारे पास में, तो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो हमने क्या किया, पहले इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया और उसके बाद हमने इसको सेपरेटली सॉल्व किया by following this anti clockwise rule, और साथ ही साथ क्या किया, हमने कांस्टेंट गैप देख लिया। तो ये हमारा दो मार्क्स का क्वेश्चन है।